आपका घर चाहे कितनी भी सुविधाओं से भरा हुआ हो, लेकिन कभी-कभी आपको ऐसा महसूस होता होगा कि आपके मन में शांति नहीं है, घर में अशांत वातावरण रहता है, गृह क्लेश रहते हैं। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए हम आपको कुछ वास्तुशास्त्र के उपाय बता रहे हैं, जिसे ध्यान में रखिए तो आपको लाभ होगा। आपके घर के दरवाजे और खिड़कियां पूर्व या उत्तर दिशा में होनी चाहिए। दरवाजे को बंद करते समय या खोलते समय उसमें किसी भी तरह की कोई आवाज ना होती हो। घर के उत्तर या पूर्व में तुलसी का पौधा लगाएं। रसोई घर अगर दक्षिण पूर्व में और शयन कक्ष दक्षिण पश्चिम में होना चाहिए। अपने पूर्वजों का फोटो कभी भी पूजा घर में ना लगाएं, इसे दक्षिण दिशा की दीवार पर ही लगाएं। शाम को घर में दिया जलाएं और आरती करें। अपने इष्ट देव का ध्यान कर उनकी पूजा करें। भोजन करने के बाद झूठी थाली लेकर कभी भी देर तक ना बैठें और ना ही झूठे बर्तन सिंक में रहने दें। घर का मुख्य द्वार पूर्व या उत्तर दिशा में होना चाहिए। प्रवेश द्वार के पास सीढ़ियां और रसोई नहीं होनी चाहिए। आपके घर के 3 दरवाजे एक सीध में ना हो, इस बात का ध्यान रखें। अपने घर में कांटेदार वृक्ष या पेड़ नहीं लगाने चाहिए और ना ही दूध वाले पेड़ जैसे कि कनेर, कैक्टस आदि। घर में युद्ध के चित्र, बंद घड़ी, टूटा हुआ कांच, शयन कक्ष में पलंग के सामने दर्पण नहीं लगाना चाहिए। घर के मुख्य द्वार के सामने मंदिर नहीं होना चाहिए। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आप अपने घर में अशांति का वातावरण दूर कर सकते हैं। इसी तरह की अन्य बातें, व्रत कथाएं आदि जानने के लिए हमारा चैनल वास्तुशास्त्र सब्सक्राइब करें। नमस्कार।